हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो पे हम जानेंगे वर्तमान समय में टीम इंडिया को प्रतिनिधित्व दे रहे या दे चुके Kurmi क्रिकेटरों के बारे में। तो वीडियो बहुत मजेदार होगी, इसलिए वीडियो को फुल्ली वॉच कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूले। और हमें कुछ सजेस्ट करना हो, अर्थात यदि कोई Kurmi क्रिकेटर का नाम छूटे तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और चैनल पर नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन वाला बटन भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर आप लोगों को Kurmi समुदाय से रिलेटेड वीडियो मिलती रहती है। तो भाइयों, हम लोग अपने वीडियो की ओर बढ़े। वर्तमान समय में टीम इंडिया को प्रतिनिधित्व कर रहे हैं हमारे Kurmi क्रिकेटरों के बारे में। इससे पहले भाइयों एक वीडियो हमने कल पब्लिश की थी, उस वीडियो में मैंने लेजेंड Kurmi क्रिकेटरों के बारे में बताया है। तो जो भी भाई अभी तक इस वीडियो को नहीं देखे हैं ना, आई बटन में मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप जाकर उस वीडियो को फुल्ली वॉच कर लीजिएगा। वो वीडियो भी बहुत मजेदार है। फिलहाल हम लोग अभी वर्तमान टीम इंडिया के क्रिकेटरों की बात करें, Kurmi क्रिकेटरों की बात करें। पहले स्थान पे भाई मैं जिनका बात कर रहा हूँ ना, उनका कैरियर ना लगभग लगभग एक्सपेरिमेंट के चलते खत्म ही हो चुका है। हम बात कर रहे हैं टेस्ट टीम के पूर्व उपकप्तान मराठा Kurmi समुदाय के अजिंक्य रहाणे के बारे में। इन्होंने अच्छी बैटिंग की है, ओपनिंग से अपना करियर शुरू किया, पर एक्सपेरिमेंट के चलते कभी इनको मिडिल ऑर्डर में खिलाया गया, कभी लोअर ऑर्डर में खिलाया गया। इसी के चलते इनके परफॉर्मेंस में ना बहुत सारी इफेक्ट पड़ी और आज स्थिति ऐसा है कि ये टीम इंडिया से बाहर चल रहे हैं। कभी टीम इंडिया को नेतृत्व कर रहे थे टेस्ट टीम में और आज अभी टीम इंडिया से बाहर है। इन्होंने अपना डेब्यू किया था 2011 में। दूसरे क्रिकेटर की बात करें तो दूसरे क्रिकेटर जो है ना, वो कभी युवराज के संन्यास लेने के बाद मिडिल ऑर्डर के रीड बने थे और अच्छी परफॉर्मेंस थी, लगातार सेंचुरी भी बनाते थे और औसतन रन जो इनका था ना वो भी बहुत अच्छा था। फिर भी इन्हें टीम से ड्रॉप किस कारणवश किया गया है आज तक समझ में नहीं आया और वो अभी टीम से ड्रॉप है। बहुत सारे कंट्रोवर्सी में भी शामिल रहे हैं। 2015 के वर्ल्ड कप में जब इन्हें शामिल नहीं किया गया था ना अच्छे परफॉर्मेंस के वजह से, तो उस उस समय से थोड़ा सा कंट्रोवर्सी चला, सेलेक्टर के साथ इनका थोड़ा मतभेद रहा और शायद यही कारण हो सकता है कि इन्हें टीम इंडिया से बहुत जल्दी ही संन्यास लेना भी पड़ गया हो। और एक बार संन्यास लिए फिर वापस आए और अभी प्रयासरत हैं कि टीम इंडिया में जगह बनाए। तीसरे क्रिकेटर की बात करें तो तीसरे क्रिकेटर हैं केदार यादव। लोअर ऑर्डर में बैटिंग करते थे, लगभग लगभग औसतन अच्छा ही बैटिंग करते थे और जरूरत पड़ने पर कभी एमएसडी इन्हें बॉलिंग भी करवाते थे। अभी चौथे क्रिकेटर की बात करें जो वर्तमान समय में अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी खेल रहे हैं और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अपना योगदान भी बहुत अच्छा तरीके से दे रहे हैं। अक्षर पटेल की बात करें तो अक्षर पटेल ही हैं जो अभी टीम इंडिया में वर्तमान समय में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी खेल रहे हैं और इन्होंने अपना डेब्यू किया 2014 में। पांचवें क्रिकेटर की बात करें तो पांचवें क्रिकेटर हैं हर्षल भाई पटेल। हर्षल भाई पटेल इन्होंने डेब्यू किया है 2021 में इंडियन टीम में और ये 2021 में पर्पल कैप, आईपीएल का जो पर्पल कैप होता है ना, उससे सम्मानित भी हो चुके हैं। 2021 में सबसे ज्यादा विकेट भी लिए थे। और आखिरी क्रिकेटर की बात करें तो एकमात्र वनडे खेलने का मौका मिला है, बहुत विस्फोटक बल्लेबाज हैं ऋतुराज गायकवाड़। ओपनर वीरेंद्र सहवाग की लोग इनमें छवि देखते हैं और बहुत धाकड़ बल्लेबाजी करते हैं। तो भाइयों अभी छह क्रिकेटर ऐसे हैं Kurmi कम्युनिटी के जो टीम इंडिया में अभी अपना प्रतिनिधित्व दे रहे हैं और टीम में जगह बनाने का प्रयत्न भी कर रहे हैं, टीम से ड्रॉप भी हैं। तो भाइयों वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और कुछ सजेस्ट करना हो या कुछ प्लेयर का नाम छूटा हो तो कमेंट सेक्शन का बॉक्स खुला हुआ है, कमेंट कीजिएगा ना, और कमेंट में जरूर लिखिएगा जय कुर्मित्व, जय शिवाजी, जय जय सरदार।